ये शुर्बात करते और आपको सीधा लिए चलते हैं आपू जहाँ पर जेपी नड़ा जन सभागो संबोदीत करते हुए नजरार है मैंने साथ सुपर स्पेशाल्टी ब्लॉट बनी है आधी बिल्डिंग बन करके खड़ी है पूरा क्यों नहीं हो रहा है कहां साहँ यूटिलाइजेशन संटिपिकेट ही नहीं दिया है ठेकेदार के साथ घोटाला हो गया यह घोटालों का सरकार्थी गोंती के रिवे फ्रंट फडियार तर सोलह हजार करोड रुपैlor का सीवियाई बनाये केस रीजिस्टर किया है चिया फोटाला गै viral किघसी लिए कि सीविया। और 15 लाख लैप्टॉप करीने थे और बटे तिर 6 लाख अच्छी सदार बाकी कहा गए युवाओ के कहा गए अभी एक लाख लैप्टॉप और स्मार्टफोन बटे आने वाले समय में एक करोर नो जमानों को ये लैप्टॉप और स्मार्टफोन देंगे योगी जी इस बात को समझना चाहिए इनके जमाने में आपको मालू है पांच साल में कितने दंगे हुए मालू है 700 दंगे 700 दंगे 700 क्या वही राच चाहते हो यही है इनका खांदान यह आजकल हाथी के दाथ दिखाने के और और खाने के और हैं चुनाओं से पहले यह सब्दबार दिखाएंगे 700 दंगे हुए हैं मुझफवर नगर में 2013 में 62 लोग मारे गए कौन पुझेगा यह पलायन हुआ आप परिवार छोड़ करके करना में चलेगे लोग इसको याद करना चाहिए और सबसे दुख की बात है कि मुख्यमंत्री रहते हुए अखिलेश ने 15 आतंतवादियों को को उनके खिलाफ केस विड्रौ किया था ऑन रिकॉर्ड 15 आतंतवादियों को कोट ने विड्रौ करने की इजाज़त नहीं दी कोट ने केस लगाया चार को पाथी हुई और बाकियों को सजाए उमर कैस हुआ है यह है अखिलेश जी यहनेता यह मुक्हमंत्री बने का चाहर रखने والे बराओ गए अखिलों को लाओ गया अखिलों को यह बाते मत्सक्रादे की हैं पंदरा लोगों के खिलाब केसरा अपस ले लिया और उन्हें से चार को सजाए मौत हुई आपनाधी माव्या आजकर on करें चलो गटमंजदन देकरार हैं को गटमंजदन के लिए इसलिए क्योंकि इनके बुरे दिन है और उत्तर पुदेश के जलता के अठ्थे दिन है इस बात को हमको समझना चाहिए इसको हमको ध्यान रहा हुआ कि वित्रों आप अभी नारा लगा रहे हैं जैश्री राम का ये जैश्री राम के नारे को ताकत किसने दी किसने दी ये आपको समझना चाहिए हमारी पार्टी सत्ता में बैठने के लिए नहीं आई है हमारी पार्टी कुर्सी के साथ की बखने नहीं आई है हमारी पार्टी कुर्सी को बैठ करके भारत को विचार और ठिश्टी से प्रश्ट करके मजूद रश्ट बढ़ने आई है इस बात को अंपो समझना चाहिए और फिर कहने के लिए नहीं कहता मैं नारे के लिए नहीं कहता बताईए धारा तीन सो सप्तर को घटाना था कि नहीं हटाना था सत्तर साल गुजरगत थी कि नहीं गुजरगत थे सत्ता में लोग आई और गए ये काम नहीं हुआ था ये मोदी जी की इच्छा शक्ति थी और अमिच्छा की रण नीती थी कि धारा तीन सो सत्तर को धारा शाही कर दिया ये भी हमको समझना चाहिए जम्मू कश्मीर में दो सो चपन कानून भारत के लागू नहीं होते थे आज वो सारे कानून लागू हो रहे बताएए नो करोड मुस्लिम बहने तीन तलाज से दुखी थी कि नहीं थी नो करोड बहने मुस्लिम बहने तीन तलाज से दुखी थी कि नहीं थी सुप्रीम कोट ने कहा था कि तीन तलाज हटाओ किसी देदा में ताकत नहीं थी मोदी जी ने उनकी इच्छा शक्ति ने तीन तलाज समाथ करके नो करोड बहनों को आजादी दिलादी इस बात को हमको समझना चाहिए इस को हमको ज्यान दुखी यह महिला शक्ति के प्रती समर्पन और आप बताएए यह जो भव राम मंदिर अब बन रहा है इस राम मंदि को बनने में कि अक्रेशी के पृढ़ी ने राम मंदों पर भोली जलाई दी नहीं चलाई थी चलाई थी और कॉंग्रेश पार्टी में सुप्रीम कोर्ट में ये कहा था घी नहीं, कहा था कि रांगन भूमी के फैसले को टालो